हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं staad pro verification problem series और इस वीडियो है 12 प्रॉब्लम नंबर 12 प्लेन ट्रस Deflection. एक ट्रस सिस्टम दिया हुआ है, उसमें Deflection निकालना है, लोड गिवन है, प्रॉपर्टीज गिवन है और हमें इसमें मेंबर में स्ट्रेसेस और Deflection निकालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसकी मॉडलिंग बनाएंगे। इसकी लेंथ गिवन है यहाँ पे 180 इंच, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। staad pro सबसे पहले मैं बनाता हूँ एक जॉइंट, क्लोज। इस जॉइंट को नोट कर्सर से सिलेक्ट किया, ट्रांसलेट रिपीट में 180 इंच के दो स्टेप एक्स डायरेक्शन में लिंक, ये बन गया। अब आप कहेंगे कि वहाँ पर तो कुछ इस तरह से है, यहाँ पे 30 डिग्री है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगर हमें ये वर्टिकल हाइट पता होती तो हम क्या करते, केवल इस जॉइंट को इतनी हाइट के लिए मूव करा देते और ये बन जाता। पर हमें केवल एंगल पता है, तो एंगल के लिए हम क्या करेंगे, इसको रोटेट करेंगे। तो ये है आपका रोटेट टूल। केवल एक मेंबर को रोटेट करेंगे, उसके साथ ये भी हो जाएगा। तो इसको सिलेक्ट किया, रोटेट टूल को सिलेक्ट किया। अब देखिए रोटेट टूल में दो आपके येलो आइकन है, ये दो जॉइंट बोल रहा है कि सिलेक्ट। देखिए फिगर में देखिए दो जॉइंट हमें सिलेक्ट करने हैं जिसके अबाउट ये बीम रोटेट होगा। तो ये हमें रोटेट कैसे करना है बीम, इस तरह से, है ना, इस तरह से रोटेट करना है। तो ये किसके अबाउट होगा, ये एक जेड एक्सिस में एक बीम होगा ऐसे, उसके अबाउट ये रोटेट हो रहा है। तो हमें पहले बनाना पड़ेगा एक। तो हम क्या करते हैं, नोट कर्सर से हमने इसको सिलेक्ट किया और ट्रांसलेट किया जेड में लिंक। देखेंगे आप आइसोमेट्रिक व्यू में तो इस तरह से है, ठीक है। ये एक जेड बन गया। अब इसके अबाउट रोटेट हो रहा है, थोड़ा छोटा बन गया, कोई नहीं। अब हमने पहले तो मेंबर सेलेक्ट किया जिसको रोटेट करना है, ठीक है। रोटेशन टूल, येलो कर्सर से सबसे पहले ये जॉइंट लिया, दूसरे येलो कर्सर से हमने ये जॉइंट लिया, ठीक है। अब इस ये फिक्स हो गया, ये जो छोटा बीम है, और इसके अबाउट ये रोटेट होगा। कितना हमें करना है, माइनस थर्टी डाउनवर्ड माइनस के लिए। ओके करते हैं, ये देखिए ये रोटेट हो गया। पहले हमारा मेंबर कहाँ था, ये यहाँ था, और ये रोटेट हो गया डाउनवर्ड माइनस थर्टी। अब जो मेंबर हमने बनाया था छोटा सा, उसको डिलीट कर देते हैं। इनकी ज़रा लेंथ मेजर कर लेते हैं, 180 है या लेंथ इंक्रीज हो गई है, 180 इंच। ओ, यहाँ पे कुछ चेंज आया है, यहाँ पे ये स्ट्रेस हो गया है, हम्म तो इसका सॉल्यूशन क्या है? देखिए मेरे आगे भी एक प्रॉब्लम आ गई है। हमने इसको तो स्ट्रेस कर दिया, लेकिन ये ये थर्टी डिग्री हुआ, इसकी वजह से ये स्ट्रेच हो गया मेंबर, जबकि यहाँ पे होना चाहिए था हमारा 180 इसकी हाइट लेंथ। ठीक है, इसको हम एक चीज़ हम्म, किस तरह से हम इसको करें 180। अगर मैं इस काम करता हूँ, इस जॉइंट को थोड़ा सा लेंथ इसकी बढ़ाता हूँ लगभग 600 इंच एक्स में लिंक, ये रहा, ये तब भी इस पे नहीं हो रहा है, क्या हो सकता है? थोड़ा पॉज करके वीडियो को थोड़ा मैं सोचता हूँ इसके बारे में कि किस तरह से हो। हेलो वेलकम बैक, सॉल्यूशन मिल चुका है। देखिए इसकी जो लेंथ है वो कितनी है, 180 इंचेस, 180 इंच। एक मिनट दोबारा से ये देखिए 180 इंच है, तो इसकी 180 इंच कैसे होगी? हम इसका मिरर कर सकते हैं, इसको डिलीट करते हैं, इसको सिलेक्ट किया, मिरर टूल, और वाई जेड प्लेन है हमारा, और यहाँ पे येलो कर्सर से ये जॉइंट, ओके, ये आपका बन चुका है। अब इसका डिस्प्ले देखते हैं, 180 इंच फाइनली हमने कर लिया। उसके बाद पिन सपोर्ट लगेगी दोनों साइड। पिन सपोर्ट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एक 500 पाउंड का लोड लगा हुआ है, इसको लगाते हैं नोडल लोड। तो एक डेड लोड हमें बनाना होगा। डेड लोड में हम क्लिक करके ऐड करेंगे नोडल लोड। नोडल लोड में एफ वाई में डालेंगे माइनस फाइव हंड्रेड, माइनस डाउनवर्ड के लिए होता है। अब इसको हम अप्लाई कर देते हैं डाउनवर्ड, ये लग चुका है एक लोड। इसके बाद प्रॉपर्टीज़, प्रॉपर्टीज़ में आप देख सकते हैं इलास्टिक मॉडुलस और ए एक्स पॉइंट फाइव है। तो प्रॉपर्टी डिफाइन जनरल पॉइंट फाइव, यहाँ पर भी वन वन डाल देते हैं हम, जिससे एरर ना आए, और इसको अप्लाई कर देते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या है इसमें, लेंथ हो चुकी है हमारी, देखते हैं यहाँ से ए एक्स हो चुका है, पी हो चुका है, पाँच हज़ार है, ओके पाँच हज़ार ये चेंज करना है, एल हो चुका है, वन एट्टी हो चुका है, और ई चेंज करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोड को चेंज करते हैं, वो 500 नहीं है, 5000 है, 5000। और इलास्टिक मॉडुलस को चेंज करते हैं, वो ठीक है आपका। अब एनालाइज कर देते हैं। एनालाइज में सबसे पहले पूछा है Deflection, तो यहाँ Deflection में रिजल्ट व्यू वैल्यू और यहाँ पे Deflection आ रहा है 1.142 इंच। यहाँ पे Deflection आ रहा है आपका इंचेस में 0.12, बहुत कम Deflection आ रहा है। अगर हम नोडल लोड की बात करें, नोडल डिस्प्लेसमेंट की, रिजल्ट व्यू वैल्यू बीम में से हटाएंगे और नोडल का एफ वाई, तो 1.142 इंचेस आ रहा है। तो देखते हैं हमने क्या क्या नहीं किया है इसमें। A X point five inches square, ठीक है। E M R three into ten की पावर सिक्स, थ्री इंटू टेन की पावर सिक्स, थर्टी इंटू टेन की पावर सिक्स है, थर्टी इंटू टेन की पावर सिक्स, ठीक है। फाइव थाउजेंड लोड, ठीक है। और आपका one eighty inch thirty degree angle analyse कर देते हैं। पोस्ट प्रोसेसिंग में जाएंगे, यहाँ से डिस्प्लेसमेंट देख लेते हैं। मैक्स समरी, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है आपका पॉइंट वन टू, ये देखिए। और यहाँ पे अगर रिजल्ट में व्यू वैल्यू में देखें हम तो पॉइंट वन टू, ये हमारा ठीक आ रहा है पॉइंट वन टू। अब देखते हैं stress. अगर आप stress देखेंगे इसमें बीम में तो ये आ रही है आपकी, इसमें आ रही है आपकी पी एस आई टेन थाउजेंड और इसमें stress आ रही है आपकी फाइव थाउजेंड पाउंड एफ एक्स। और अगर stress देखते हैं इसमें हम तो stress आ रही है टेन थाउजेंड लगभग, ठीक है, पी एस आई मैक्सिमम। तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है, दोनों रिजल्ट हमारे वेरीफाई हो चुकी हैं। ये nine thousand nine hundred ninety nine something आ रहा है और ये पॉइंट वन टू एग्जैक्ट आ रहा है। तो इसमें जो बस एक डिफ़िकल्टी थी वो थी हम ऐसे कैसे बनाएं इसे इस एंगल पे। तो हमने क्या किया, एक बार ब्रीफ कर देता हूँ। एक मेंबर बनाया वन एट्टी इंच का, फिर हमने एक यहाँ पे जेड में बनाया, इसको हमने येलो कर्सर से सिलेक्ट करके इसको रोटेट किया हमने थर्टी डिग्री माइनस डाल के, उसके बाद हमने इसका एक मिरर बना दिया।
जिससे एक मेंबर ऐसे बन गया। तो इस तरह से हमने बनाया। वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.